तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन का सबसे ज़्यादा easiest wool farm बताने वाला हूं। और गाइस ये फार्म यहाँ पे एक्सपेंड भी हो सकता है, अगर आप इसको और ज़्यादा बड़ा बनाना चाहते हो तो आप इसको बड़ा भी कर सकते हो। तो गाइस देखो, इस फार्म को बनाने के लिए आपको चाहिए कि एक डिस्पेंसर, एक ऑब्जर्वर, एक रेडस्टोन, सिक्स ग्लासेस, एक शियर, एक चेस्ट, एक हॉपर, एक रेल और एक माइन कार्ट विथ हॉपर। तो ये सामान आप इजीली यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हो। तो गाइस सबसे पहले आपको देखो यहाँ पे इस तरीके से एक डिस्पेंसर को रखना पड़ेगा। फिर आपको देखो इसके पीछे जाना है और इस तरीके से देखो दो ब्लॉक को यहाँ पे खोदना है। फिर एक ब्लॉक आपको इसके नीचे का खोद देना है और फिर देखो आपको इस तरीके से देखो आपको यहाँ पे डिस्पेंसर लगाना पड़ेगा, जिसका रेड वाला टिप है ना, ये देखो इस तरीके से यहाँ पे पीछे होना चाहिए। फिर आपको देखो इस तरीके से इसको यहाँ पे बंद कर देना है और फिर आपको देखो पीछे यहाँ पे इस तरीके से रेड स्टोन को लगा देना है सिंपली। फिर उसके बाद गाइज आपको देखो इस तरीके से यहाँ पे दो ग्लास यहाँ पे लगाए, दो ग्लास आपने इस तरीके से सामने लगाए, दो ग्लास आपने यहाँ पे साइड में लगाए। और उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे ऊपर तरफ आप इस तरीके से रोको, क्राउच होकर इस तरीके से आपको यहाँ पे एक डर्ट रख देनी है। तो ठीक है गाइज, इतना काम होने के बाद अभी आपको देखो यहाँ पे नीचे आना है। फिर यहाँ पे देखो वन टू थ्री, तो आपको थर्ड ब्लॉक से यहाँ पे खोदना चालू करना है। तो एक ब्लॉक, उसके आगे वाले ब्लॉक को दो ब्लॉक गहरा, फिर इसके आगे वाले ब्लॉक को आपको तीन ब्लॉक गहरा खोदना है। फिर यहाँ से देखो सामने आपको इस तरीके से देखो दो दो ब्लॉक यहाँ पे आपको आगे जाते जाना है जब तक आपको यहाँ पे ऑब्जर्वर ना दिख जाए। जैसे ही ऑब्जर्वर दिखे ना, ऑब्जर्वर ऑब्जर्वर वाले ब्लॉक को यहाँ पे कवर कर देना। और अगर आप यहाँ से ऊपर खोदोगे ना तो देखो इस तरीके से आपको ये वाला एरिया यहाँ पे दिख जाएगा। फिर आपको क्या करना है कि यहाँ से साइड से भी ये देखो एक एक ब्लॉक वाइड आपको इस तरीके से यहाँ पे एक एरिया बना लेना है। फिर आपको देखो एक ब्लॉक छोड़ के एक ब्लॉक आगे आपको यहाँ पे चेस्ट रखनी है। फिर उसके बाद पीछे देखो आपको इस तरीके से एक हॉपर लगा देना है। फिर इस हॉपर के ऊपर आपको देखो क्राउच होकर इस तरीके से एक रेल लगा देनी है। फिर इस रेल के ऊपर आपको देखो क्राउच होकर इस तरीके से माइन कार्ट विथ हॉपर लगा देनी है। तो आपका कुछ इस तरीके से यहाँ पे बन जाएगा। फिर आपको ये वाला एरिया यहाँ पे पूरी तरीके से देखो यहाँ पे इस तरीके से कवर कर देना। और हाँ, ऊपर जाके है ना, रुक जाओ, ऊपर जाके आपको यहाँ पे इस तरीके से क्राउच होके है ना देखो ऑब्जर्वर के सामने यहाँ पे इस तरीके से डर्ट लगा देना, क्राउच होके लगा देना तो वो लग जाएगी। तो गाइज इतना होने के बाद अभी आपको क्या करना है कि आपके डिस्पेंसर को खोलना है और उसके अंदर देखो इस तरीके से शीयर को रख देना। तो गाइज इतना होने के बाद अभी आपको इस फार्म के अंदर यहाँ पे एक शीप को लाना है। तो शीप को लाने के लिए आपको देखो सिंपली इस डर्ट को यहाँ पे तोड़ देना है और फिर किसी भी एक शीप को यहाँ पे ढूंढना है और देखो इसको धीरे धीरे इस फार्म के पास लाना है। देखो ये स्टेप मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि शीप को अंदर लाना यहाँ पे थोड़ा सा हार्ड होता है, इसलिए मैं इस स्टेप को यहाँ पे बता रहा हूँ। आप चाहो तो इस स्टेप को यहाँ पे स्किप कर सकते हो अगर आपको शीप को यहाँ पे अंदर लाना आता है तो। तो इस तरीके से धक्का दे देना और उसके बाद देखो बिल्कुल फटाफट से जो स्टेप मैं करने वाला हूँ ना इसको आपको बिल्कुल फटाफट से करना है। इस तरीके से यहाँ पे डर्ट रख देना, फटाक से क्राउच होके रखना, वरना क्या होगा डिस्पेंसर खुल जाएगा और शीप आपकी जब तक यहाँ से भाग जाएगी। तो आपका फार्म बिल्कुल यहाँ पे पूरी तरीके से बन के रेडी हो चुका है। तो अभी देखना मैं बताऊंगा किस तरीके से देखो यहाँ पे आपकी वूल कलेक्ट होने वाली है।
तो देखा गाइस जो हमारी शीप थी वो यहाँ पे शेयर हो चुकी है। अभी अगर मैं नीचे चल के दिखाऊं तो ये देखो हमारी वूल भी यहाँ पे कलेक्ट हो चुकी है। तो इस तरीके से धीरे धीरे है ना हमारी शीप यहाँ पे शेयर होगी और इस तरीके से जैसे ही देखो यहाँ पे घास को खाएगी और ये देखो इसको यहाँ पे शेयर कर देगा तुरंत। तो गाइज एक्चुअली यहाँ पे होता क्या है, जैसे ही हमारी शीप इस घास को खाती है तो जो यहाँ पे ऑब्जर्वर लगा होता है ना वो यहाँ पे देखो रेड स्टोन को सिग्नल देता है। फिर रेड स्टोन क्या करता है, जो डिस्पेंसर के अंदर शेयर होता है ना वो अपने शीप के ऊपर यहाँ पे यूज कर देता है। तो जो उसकी वुल होती है ना वो यहाँ पे देखो चेस्ट के अंदर जाके इस तरीके से कलेक्ट हो जाती है। तो होप यार गाइज आपको ये वाला फार्म पसंद आया होगा। अगर आपको ये वाला फार्म पसंद आए तो इस वीडियो को जाके लाइक करना, चैनल पे नहीं आए तो चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर देना। और मैं मिलता आपको ऐसी अगली अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Hanging from the yard.